Hello viewers, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और interesting burnt garlic fried rice. इसे खाकर तो आपको बिल्कुल इंडो चाइनीज़ रेस्टोरेंट की याद आ जाएगी। चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं या फिर पनीर चिल्ली के साथ कॉम्बो के फॉर्म में खाइए और एल्स शेजवान चटनी के साथ खाइए। और अगर रेसिपी अच्छी लगे ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। Burnt garlic fried rice बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच के जितना ऑयल गरम कर लिया है कढ़ाई में। अब हम इसमें डालेंगे ढेर सारा कटा हुआ गार्लिक। तो लगभग मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच के जितना ले लिया है गार्लिक और डाल दिया है ऑयल में। फ़िलहाल मैंने ऑयल का फ्लेम मीडियम रखा है, लेकिन थोड़ा थोड़ा इसे आप जब हाई करेंगे ना तो नोटिस करेंगे कि ये जो गार्लिक है वो हल्का हल्का सा कलर चेंज करने लगेगा। जब इस तरीके का कलर हो जाए ना तो आप इसमें से एक टीस्पून के जितना साइड में निकाल लीजिए लास्ट में गार्निश करने के लिए। हमने जो ऑयल डाला था ना उसमें पूरा गार्लिक का फ्लेवर आ चुका है अच्छे से। चलिए बाकी के इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। सबसे पहले इसमें डाल देंगे हरे मिर्चें। आप चाहे तो बारीक काट के डालिए या लंबा लंबा डालिए काट के। उसके बाद कुछ सब्जियां डालेंगे जैसे कटा हुआ प्याज, कैबेज, कटा हुआ कैरेट्स और बीन्स। आप चाहे तो इसमें कॉलीफ्लावर भी चॉप करके डाल सकते हैं। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे हाई रखा है। हाई फ्लेम पर ही इन्हें हम भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद इसमें मैंने एक चम्मच के जितना एरोमेट पाउडर यूज़ किया है और ये वाला जो एरोमेट पाउडर है ना उसमें एमएसजी नहीं है। इन शॉर्ट ये हेल्थ के लिए भी बेटर है। उसके बाद इसमें डाल देंगे काले मिर्च पाउडर, नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार और सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एरोमेट पाउडर आपको आसानी से ऑनलाइन मिल जाएगा या फिर आप जनरल स्टोर में पूछ सकते हैं। अब इसमें जाएगा एक टेबलस्पून के जितना सोया सॉस। फ्लेम मैंने यहाँ पे लो टू मीडियम कर दिया है ताकि हमारे जो सब्जियाँ हैं ना वो जले नहीं। अब हम इसमें पके हुए चावल डाल देंगे। चावलों को मैंने पहले से ही भिगो दिया था पानी में दस मिनट के लिए और फिर इसे बॉईल कर लिया है। अगर तुरंत डालेंगे ना गरम-गरम चावल छान के पानी उसका तो फिर वो थोड़े से मशी हो जाते हैं। इसीलिए ध्यान दीजिए आप चावल को पहले से ही बना के रखिए और जब वो ठंडा हो जाए ना फिर डालिएगा इसके अंदर। अब इसे दो मिनट के लिए और पकाना है ताकि सारे फ्लेवर्स एकजुट हो जाए अच्छे से। फिर इसे सर्व कीजिए और सर्व करते वक्त जो हमने रिजर्व रखा था ना थोड़ा सा गार्लिक वो डाल देंगे ऊपर से। एंड एंजॉय। सर्व करूँगी पनीर चिली ग्रेवी के साथ। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ रहा था इसके साथ। I am sure आपको भी पसंद आएगा तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे। और अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना भूलिएगा नहीं ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। Thanks for watching. Bye.